जमशेदपुर की टाटा मुख्य अस्पताल में 18 वर्से ईवक की मौत के बाद परिजन आक्रोशी थो उठे हैं और लापरवाही कारोप लगा कर जम कर हॉस्पटल में बावाल काटा बता दे परिजनों ने डॉक्टर जैंत कुमार के खिलाब कारवाई की मांग उठाई है ब उसके बाद मरीज को डिस्चार्ज कर दिया फिर से मरीज को दर्द अनुभव हुआ और यहां पर फिर से लाया गया जहां इलाज की क्रम में उसकी मौत हो गई इधर परिजनों ने बताया कि जब मरीज पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ फिर डिस्चार्ज कैसे कर दिया गया इधर हंगामा की सुचना मिलते हैं विस्टो पूर्थाना पुलिस मौके पर पहुंची और मामले को शान्थ कराने में जुट गई इस 24 से जाविद आलम आप देख रहे हैं अभी से कुमार जू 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 बेड़ा टेलको का रहने वाला था उसका बामूली सा एक्सिडेंट हुआ जिसमें इसको ट्याटर में होस्पीटल टीमेच में एड्मिट कराए गया डॉक्टर के लापरवाई से उसका मौत हो गया है उसके पैरेंस दुआरे एक लाग दीस हजार रुपिया दिये गया इनका मांग है कि इन्हें न्याई मिले और डॉक्टर का लैसेंस रद किया जाए और तत्काल डॉक्टर को एरेश्ट किया जाए यह है टाड़ा मैं हॉस्पीटल का नासारा मैं इस 24 से जावेद आला में मैं नाम क्रिश्वा कामत हुआ मामला क्या है मामला बेस्पध वार का है बच्चा के एक्सिजेंट हो था इसमें उसको हाथ पाउ में चोटा है हम लोग ट्यम है तीन बज़े करें बेस्पध वार को उस टाइम पे पैसा करें पैसा जमा करके इसका भरती करा है उसके बाद करता है कि आप अपना पेसेंट ले ये बिल्कुल ठीक है बढ़िया है हम लोग ले गया है उसके बाद कल मंडे को हम लोग जब दर्द हुआ तो ले क्या रिखाने के लिए एक दवा तक नहीं दिया हम लोग से पांसे फीड लिया हो जो क्या बहुते पेपर बादाने का चा करके वेद्याइब देखें बच्चा सुवेद में द्यान हो गया तरहीं जो उसका सरजरी किया जो इलाज किया जो छुट्ती दिया उसका लाइसेंस ग्रद होना चीए उसके उपर करवाई होना चीए कि दुबारा किसी भविश में किसी बच्चे के साथ मैंसा ना हूँ क्या नाम था बच्चे का अभिसे कुमार उम्र के इतने था उम्र 18 साल आप को नुए